Yes, hi dear second year students, अपनी नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है Renal transplantation. क्लियर? और Renal transplantation के अंदर स्पेशली यदि आपको एग्ज़ाम्स के अकॉर्डिंग पढ़ना है तो एग्ज़ाम्स के अकॉर्डिंग तो रोल ऑफ द नर्स और इसके इंडिकेशन कॉम्प्लिकेशन पूछ सकते हैं, नर्सिंग प्रोसीजर पूछ सकते हैं। और करियर के लिए पढ़ना है, ठीक है, अपनी हैबिट बनाने के लिए पढ़ना है तो अपन स्टार्टिंग करेंगे। फर्स्ट इंट्रोडक्शन में कहना चाहूँगा कि Renal transplantation एक लास्ट ट्रीटमेंट ऑप्शन है, लास्ट मैनेजमेंट या option, last surgical management choice अपनी रहती है, क्योंकि कुछ डिजीज़ कंडीशन ऐसी हैं जो कि यस, यहाँ पे मैंने हेडिंग लिखी है end stage renal disease. End stage renal disease का मतलब ये है कि मैंने आपको जब एक्यूट रीनल फेलियर बताया था, ये डिजीज़ कंडीशन, ठीक है, एक्यूट रीनल फेलियर या अपन इसको रीनल फेलियर कहें क्योंकि दोनों कंडीशन सीवियर हो सकती हैं। रीनल फेलियर मैंने जब आपको बताया था तो साइन एंड सिम्टम्स उसके क्या होते हैं, बढ़ते जाते हैं और धीरे धीरे जब डिजीज़ प्रोग्रेस करेगी तो कम्प्लीटली क्या हो जाएगी, किडनी कम्प्लीटली फेल हो जाएगी, कंप्लीट किडनी फेल, ठीक है। तो जो सीवियरेस्ट कंडीशन है उसको ही अपन क्या कहेंगे, एंड स्टेज रीनल डिजीज। उसको हम क्या कहते हैं, end stage renal disease, end stage renal disease. अब एंड स्टेज रीनल डिजीज मैंने आपको बता दिया कि रीनल फेलियर की जो सीवियरेस्ट फॉर्म है वो एंड स्टेज रीनल डिजीज रहती है। लेकिन जैसे जैसे डिजीज प्रोग्रेस कर रही है तो हमारे पास मेडिकल मैनेजमेंट, सर्जिकल मैनेजमेंट, ठीक है, डायलिसिस, ये सारे ऑप्शन रहते हैं। लेकिन हमें पता चला कि ये तो बिल्कुल क्योर हो ही नहीं रही है, ठीक है, और ये सारे जो भी हमारी अप्रोचेस हैं सब फिनिश हो जाती हैं और पेशेंट में इम्प्रूवमेंट नहीं दिखता है, तो लास्ट ऑप्शन बचता है Renal transplantation. क्लियर? तो Renal transplantation का मतलब ये है कि किस, अ, किसी हेल्दी पर्सन के पास, ठीक है, अच्छे से रीनल फंक्शन कर रही है उनकी किसी हेल्दी पर्सन, सपोज करो ये हेल्दी पर्सन है और ये डिजीज्ड पर्सन है, ठीक है, हेल्दी पर्सन और ये डिजीज्ड पर्सन। अब हेल्दी पर्सन के पास भी दो किडनी है, ठीक है, और ये अच्छे से फंक्शन कर रही है दोनों किडनी, ठीक है। और तीन चीज़ें देखी जाती है इसमें, ब्लड मैचिंग, ठीक है, टिश्यू मैचिंग और cross matching, organ cross matching, ठीक है। ब्लड मैचिंग, टिश्यू मैचिंग और ऑर्गन क्रॉस मैचिंग, तीन चीज़ें मैच होती हैं और भी कुछ क्राइटेरिया हैं, वो चीज़ें देखे जाते हैं जो ये और ये दोनों पेशेंट दोनों पर्सन यदि फुलफिल करते हैं, जैसे हीमोग्लोबिन अच्छा होना चाहिए, सर्जरी के एबल होना चाहिए, नॉन अल्कोहल ड्रिंकिंग होना चाहिए, इसमें कोई किडनी रिलेटेड या अदर कोई डिजीज़ नहीं होनी चाहिए, मेटाबॉलिक डिजीज़ नहीं होनी चाहिए। बहुत सारे क्राइटेरिया हैं, वो सारे क्राइटेरिया यदि फिल फुल फुलफिल हो जाए तो ये अपनी एक किडनी यहाँ पे पेशेंट को डोनेट कर सकते हैं और इसी को अपन इसी प्रोसीजर को कहते हैं renal transplantation. क्लियर। अब पहली चीज़ आपको ये ध्यान रखना है कि मेल डोनर है तो रिसीवर रिसीवर भी मेल होना चाहिए। यदि रिसीवर आपका फीमेल है, पेशेंट यदि फीमेल है तो डोनर भी फीमेल होना चाहिए, क्योंकि मेल जो फंक्शन कर मेल की किडनी जो फंक्शन करती है वो फंक्शन फीमेल की किडनी नहीं कर सकती है। तो जेंडर यहाँ पे अफेक्ट करता है। Tissue matching, blood matching, gender matching सारी चीज़ें होनी चाहिए। अब यहाँ पे देखिएगा कि ये तो हो गया किडनी transplantation या renal transplantation का प्रोसीजर, लेकिन इसके अंदर <clears throat> जो इंडिकेशन है, ठीक है, पर्पस है, क्यों करते हैं। फर्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करेंगे पर्पस। पहली चीज़ तो ये बता दूं, मैं कुछ फैक्ट्स बता दूं, जैसे कि मेल रिसीवर के लिए, ठीक है, पेश डोनर should be male, समझ में आ गया। मेल रिसीवर के लिए डोनर should be male, पहली चीज़। दूसरा, लेफ्ट किडनी को ज़्यादा प्रेफर करते हैं, लेफ्ट किडनी को ट्रांसप्लांट किया जाता है। मैंने जो डायग्राम में बताया था उसमें भी मैंने लेफ्ट किडनी को ही इंडिकेट करके बताया था, ठीक है। तो लेफ्ट किडनी, क्योंकि लेफ्ट किडनी एक तो लार्ज रहती है, एनाटॉमिकल साइज इसकी फिक्स होती है, और दूसरा कि सबसे बड़ा पॉइंट इसका ये ध्यान रखा जाता है कि लेफ्ट किडनी की जो वीनस सप्लाई है, वेन है, ठीक है, ये वेन सप्लाई क्या रहती है, वेन का जो डायमीटर है वो बड़ा रहता है। तो लार्ज वेन स्ट्रक्चर के कारण से स्टिचिंग में और सर्जरी में सर्जरी में आसानी रहती है। तो लेफ्ट किडनी अक्सर प्रेफर की जाती है डोनेशन करने के लिए। तो ये कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो आपको renal transplantation में ध्यान रखने हैं। अब indication indication purpose sorry purpose क्यों करते हैं, पर्पस मैं सारी हेडिंग्स आपको नोट्स के रूप में दे दूंगा। पर्पस क्यों किए जाते हैं किडनी transplantation, तो पर्पस तो यही कि to improve to improve quality of life, life की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए किए जाते हैं। जैसे कि <clears throat> normal establishment of normal kidney function, normal kidney function जो है उसको एस्टेब्लिश करना है, वापस रिकवर करना है, ठीक है, और वेस्ट प्रोडक्ट को रिमूव करना है, ठीक है। किडनी मेटाबॉलिक फंक्शन भी करती है, एरिथ्रोपोइसिस वगैरह सब करती है, तो उन फंक्शंस को एस्टेब्लिश करना है। दूसरा वेस्ट को रिमूव करना है, और जो भी किडनी के फंक्शन है वो यहाँ पे किए जाते हैं। ये इसका पर्पस हो गया। इंडिकेशन की बात करें इंडिकेशन, तो इंडिकेशन में आपको बस ये ध्यान रखना है कि जो जो डिजीज कंडीशंस किडनी फेल कर सकती हैं वो सारी डिजीज कंडीशंस इंडिकेशन में आ जाएंगी। तो पहला तो आप ये लिख सकते हो कि किडनी फेलियर, ठीक है, if dialysis is, if dialysis is not enough, ठीक है, रोज रोज का डायलिसिस करना, उससे अच्छा किडनी को ट्रांसप्लांट कर दो, क्योंकि डायलिसिस तो सिर्फ वेस्ट को रिमूव करती है, लेकिन किडनी यदि ट्रांसप्लांट करेंगे तो पूरे किडनी का जितना भी फंक्शन है सब फंक्शन करेगी। एरिथ्रोपोइसिस, मेटाबॉलिज्म, इलेक्ट्रोलाइट्स का मेंटेनेंस, वाटर रेगुलेशन, सारी चीज़ें किडनी अकेली देख लेती है। तो किडनी तो किडनी है, अब नेचुरल गिफ्ट है वो, तो उसकी कंपैरिजन अपन आर्टिफिशियल किडनी से तो नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो आर्टिफिशियल किडनी का तो सिर्फ डायलिसिस का काम तो सिर्फ क्या है, इलेक्ट्रोलाइट और वेस्ट को रिमूव करने का ही काम है। तो बस ये है कि किडनी transplantation जो है वो बेस्ट ऑप्शन रहता है, लेकिन ये एक तरह से सर्जिकल ऑप्शन रहता है और दूसरा इन्वेजिव है और इसमें पेन भी रहता है और डोनर की भी ज़रूरत पड़ती है और मैचिंग रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी आती है, कभी-कभी किडनी, अ, रिएक्शन भी कर देती है, ठीक है। तो ये बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन भी रहते हैं, इसलिए बने जहाँ तक सर्जरी ना हो तो अच्छा है, ये माना जाता है। सर्जरी लास्ट ऑप्शन है। अब <clears throat> दूसरा इसके अंदर ऐसी डिजीज़ कंडीशन जैसे कि मेटाबॉलिक डिजीज़ कंडीशन, ठीक है, अ, जैसे कि डायबिटीज़ हो गया या हार्ट डिजीज़ हो गया, डायबिटीज़ मलाइटिस हो गया, हार्ट, हार्ट डिजीज़ हो गया, डायबिटीज़ इंसिपिडस हो गया, नेफ्राइटिस हो गया, नेफ्रोटिक सिंड्रोम हो गया, ये, ये ऐसी ऐसी डिजीज़, एंडोक्राइनल डिजीज़ सारी ऐसी होती है जो मेटाबॉलिज्म को अफेक्ट करती है और सीधा क्या कॉज करेंगी, रीनल फेलियर कॉज कर सकती है और लास्ट में किडनी की डेवलपमेंट, अ, किडनी transplantation की ज़रूरत पड़ती है। तो किन किन कंडीशन में किडनी transplantation की ज़रूरत पड़ती है, वही चीज़ क्या कहलाएगी, आपके इंडिकेशन कहलाएगी। नेक्स्ट अपन हेडिंग देखते हैं इसमें कि कॉम्प्लिकेशन क्या है, ठीक है, कॉम्प्लिकेशन सॉरी, मैचिंग, अपना, अ, नर्सिंग मैनेजमेंट, ठीक है, nursing management, nursing management role क्या है, matching related, matching, matching related क्या है, तो मैंने अभी आपको तीन चीज़ें बताई, टिश्यू सॉरी ब्लड मैचिंग, ठीक है, पहली चीज़ क्या बताई मैंने, ब्लड मैचिंग, ब्लड मैचिंग, दूसरी चीज़ बताई टिश्यू मैचिंग, और तीसरा ऑर्गन क्रॉस मैचिंग, ठीक है। अब ब्लड क्रॉस मैचिंग में क्या है, ब्लड क्रॉस मैचिंग के अंदर आपको A B O blood group, A है, बी है या ए बी है या ओ है, ब्लड ग्रुप डोनर और रिसीवर दोनों के सेम होने चाहिए। दूसरा टिश्यू मैच, ठीक है, डोनर का टिश्यू रिसीवर के टिश्यू के साथ मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है, ये चीज़ आपको देखनी है टिश्यू मैचिंग के अंदर, जो कि नोट्स के अंदर मैंने आपको हाईलाइट करके दिया है। और ऑर्गन क्रॉस मैचिंग के अंदर भी आपको ऑर्गन मैच हो रहा है या नहीं मैच हो रहा है, ये चीज़ आपको बताना है। यदि नेगेटिव ऑर्गन, ठीक है, नेगेटिव ऑर्गन रिजल्ट ऐसा आता है, इसका मतलब ये है कि किडनी जो है वो कंपेटिबल है, किडनी कंपेटिबल फॉर transplantation, तो किडनी ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। नेगेटिव रिजल्ट आया इसका मतलब ट्रांसप्लांट कर दे सकते हैं। और यदि बीच में रिएक्शन हो गई तो हम ट्रांसप्लांट नहीं कर सकते। रिएक्शन होगी तो पॉजिटिव रिजल्ट आएगा, रिएक्शन नहीं होगी तो नेगेटिव रिजल्ट आएगा। रिएक्शन नहीं हुई मतलब नेगेटिव रिजल्ट आया, मतलब ट्रांसप्लांट हम कर सकते हैं। ठीक है, ये इस तरह से क्या हो गया, मैचिंग रिलेटेड फंक्शन हो गए। अब यहाँ पे यदि यूनिवर्सिटी में पूछा जाए, वैसे पूछते नहीं है लेकिन फिर भी पूछा जाए या ज़रूरत पड़े तो नर्सिंग मैनेजमेंट का मैचिंग रिलेटेड मैंने आपको बता दिया। और तीन रोल और बनते हैं, प्री, इंट्रा और पोस्ट के रोल बनते हैं। ठीक है, तो जब मैं आपको ऑपरेशन थिएटर और आईसीयू पढ़ाऊँगा उस समय प्री, इंट्रा और पोस्ट रोल मैं आपको समझा दूँगा और उनके नोट्स भी आपको दे दूँगा। तो वो सेम टू सेम चीज़ इसके अंदर नोट करनी है, pre operative nursing role, post operative nursing role और इंट्रा ऑपरेटिव नर्सिंग रोल और पोस्ट ऑपरेटिव नर्सिंग रोल, ये मैं आपको अवेलेबल करवा दूँगा। मुझे याद है कि मैंने पहले भी आपको ये चीज़ें पढ़ाई है, पर देख लेंगे अपन जो भी है, है ना। प्री, इंट्रा और पोस्ट ऑपरेटिव नर्सिंग रोल आपकी एक अलग से यूनिट भी है, जिसको तीनों को एक साथ अपन कहते हैं पेरी ऑपरेटिव नर्सिंग रोल। और ये आपका लगभग I think last unit या सेकेंड लास्ट यूनिट ऐसा कोई यूनिट है, तो उसमें हम ये चीज़ें देख लेंगे। उस नोट्स को आप यहाँ पे लिख सकते हो। क्लियर। आगे बढ़ेंगे, कॉम्प्लिकेशन, पेशेंट में क्या-क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। कॉम्प्लिकेशन तो पहला हो सकता है कि टिश्यू रिजेक्शन, ठीक है, टिश्यू रिजेक्शन, कि टिश्यू रिजेक्ट ही नहीं करे और ये टिश्यू रिजेक्ट कर ले, मैच ही नहीं हो, टिश्यू क्या हो, रिजेक्ट कर ले, मैच ही नहीं हो, मैच ना हो, तो ये हमारे बॉडी के लिए टॉक्सिक का काम करेगा, पॉइजन की काम करेगी। ये किडनी जो हेल्प करने के लिए आई थी वो खुद टॉक्सिक बन जाएगी हमारी बॉडी के लिए, फॉरेन बॉडी बन जाएगी। तो उस कारण से और क्या इन्फेक्शन हो सकता है, इन्फेक्शन हो सकता है, ठीक है, पेन हो सकता है, और, अ, यदि और किडनी प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रही है तो सर्जरी की ज़रूरत पड़ सकती है बाद में वापस। तो ये सारे चीज़ें कॉम्प्लिकेशन है, बहुत ही सिंपल है, मैं आपको नोट्स में अवेलेबल करा दूँगा। तो ये सारी चीज़ें क्या क्या हो गई, कॉम्प्लिकेशन हो गए। तो इस तरह से ये रीनल transplantation है, बहुत ही छोटा टॉपिक है, वैसे तो बहुत बड़ा प्रोसीजर है, इसके प्रोसीजर, इक्विपमेंट्स क्या चाहिए, नर्सिंग रोल क्या चाहिए, बहुत सारा बड़ा है, पर आपके एग्जाम्स को देखते हुए अभी आप यदि इतना पढ़ लोगे, जो मैं आपको रिटर्न मटेरियल अवेलेबल करवा रहा हूँ उतना यदि आप पढ़ लोगे तो उसके बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा। बाकी जब हम कॉम्पिटिटिव क्लासेस लेंगे तो उस, उसके अंदर तो बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ेंगे, लेकिन उसके लिए पहले आपका बेसिक कंप्लीट होना ज़रूरी है। ठीक है, ओके, thank you. और आगे के वीडियो के लिए आप बने रहिए। लगभग आपका यूरोलॉजी कंप्लीट होने वाला है, एक दो डिजीज़ कंडीशन बाकी है, तो इसके लिए नेक्स्ट वीडियो को देखना ना भूलें। All the best.